हे एवरीवन, हेल्दी रहना किसको नहीं पसंद, और हेल्दी रहने के इस डिफ़िकल्ट प्रोसेस में हमें हेल्दी खाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और हेल्दी खाना खाने के लिए हमें क्या चीज़ चाहिए? एक ऐसा डिवाइस जो आपके किचन को बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है जिस चीज़ की आपके आपको हेल्दी बनाने के लिए। तो आजा भाई, जल्दी आ। ये हमारा Godrej की तरफ से microwave oven है, जो इसके बारे में आज हम रिव्यू करेंगे और क्या इसके बेनिफिट्स है, क्या ये यूज़ करने लायक है या नहीं, आप लोगों के लिए कामयाब है या नहीं, क्या इसके फीचर्स हैं, पूरा इसका इन डेप्थ रिव्यू होने वाला है इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आप सभी को मेरा नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम। कैसे हैं आप सभी? मैं वरुण ठाकुर आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का यूट्यूब चैनल best kharido पर। यहाँ पे आपकी शॉपिंग गाइड से रिलेटेड सारी हेल्प की जाती है और बेस्ट प्रोडक्ट ही यहाँ पे सजेस्ट किए जाते हैं, तो सबको खोला भी जाता है। उससे पहले लेकिन आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसे सब्सक्राइब कर दीजिए, दबाइए एक बार, उसका कलर चेंज कर दीजिए, फिर बेल आइकन दिखेगा उस पर ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपके मोबाइल पे सारी नोटिफिकेशन मिल जाए मेरे आने वाली वीडियोस की। इन्फॉर्मेटिव वीडियोस यहाँ पे दी जाती हैं होम अप्लायंसेज, किचन अप्लायंसेज और सारी शॉपिंग गाइड के ऊपर। तो जल्दी से जुड़ जाइए, इस फैमिली में शामिल हो जाइए। और साथ में जिस दिन हमारी एक लाख की फैमिली हो जाएगी पूरी, उस दिन मैं एक गिव अवे, बहुत बड़ा गिव अवे अनाउंस करूंगा और वो आप सभी के लिए ही होगा, आप सभी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, डेली मेरी वीडियोस को वॉच कीजिए, पूरी वॉच करिए कर किया कीजिए और शेयर कर दिया कीजिए, और सब्सक्राइब तो आपने कर ही लिया होगा। तो बस इतना से ही काम करना है, लाइक ठोको, शेयर करो और वीडियो को पूरा देखो, सब्सक्राइब तो बनता ही है। अब बात कर लेते हैं Godrej microwave oven की तरह। कुछ इस तरीके की ये पैकिंग में आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे हमारे जो है लेबल्स लिखे हुए होते हैं। Then ये हमारा जो है पैकिंग है इसकी। ये एक नाइनटीन लीटर का Godrej microwave oven है और ये convection microwave oven है Godrej की तरफ से। Godrej convection microwave oven nineteen litre में। प्राइस, अगर आपका बजट बहुत ही ज़्यादा कम है, लाइक अगर आपको एक इनिशियल रेंज में convection microwave oven चाहिए तो ये एक बेटर पिक होने वाला है। क्यों क्यों होने वाला है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात डेफिनेटली करेंगे। पूरा इन डेप्थ रिव्यू यहाँ पे दिया जा रहा है आपको ताकि एक, आप एक अच्छी परचेज कर पाएँ डेफिनेटली। तो जल्दी से कर लेते हैं इसको अनबॉक्स। बहुत बड़ा पीस है ये, नाइनटीन लीटर में है ज़रूर, लेकिन इसका जो वेट है कुछ somewhere around thirteen point five और फोर्टीन के जी है, तो बहुत भारी होने वाला है। तो हैंडल विद केयर, बड़े प्यार से इसे निकालिएगा। और पॉलीथीन में ये पैक रहता है। बाकी जितनी भी चीज़ें हैं इसमें आपको मिलने वाली हैं इस डब्बे में, बाकी आपको अंदर कुछ भी नहीं देख, देखने को मिलेगा।
तो अनपैकिंग हमने इस चीज़ को कर लिया है पूरा का पूरा। Godrej का एक ब्यूटीफुल डिवाइस है, आपके किचन के लिए बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। फ्रंट में अब इसकी हम बिल्ड क्वालिटी की बात कर ले तो बिल्ड क्वालिटी ये जो है स्टील का बना हुआ है पूरा का पूरा। साइड से यहाँ पे ऊपर जो है गैप दिया हुआ है ताकि आपकी जो है हीट पास हो सके इसमें ईजीली, तो ये अच्छा रहेगा कि हीट यहाँ से पास हो जाएगी। और सामने आपको जो है यहाँ पे आपको कीपैड्स दिखते हैं। अब मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि इस डिवाइस में जो Godrej की तरफ से नाइनटीन लीटर का जो ये मॉडल नंबर है, इसमें आपको जो है यहाँ पे जॉग डायल आपको देखने को मिल जाएगा और टैक्ट बटन्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जो कन्वेक्शन माइक्रोवेव्स होते हैं उसमें जो आपको तीन तरह के पैटर्न में ये आपको कीपैड्स मिलते हैं। जो आपको ये डिस्प्ले दिख रहा है इतना हिस्सा, इसमें जो जिस पैटर्न में ये एक पैटर्न होता है, दूसरा जो पैटर्न रहता है उसमें आपको जो है मेम्ब्रेन दी होती है, डायरेक्टली टच मेम्ब्रेन होती है, वो थोड़ा सा प्रीमियम सेगमेंट में आ जाती है चीज़ों में, उस डिवाइस में आपको वो देखने को मिलेगा। और जो तीसरी चीज़ होती है जिसमें उसमें आपको जॉग डायल नहीं मिलेगा, सीधा ही टैक्ट बटन्स होते हैं। तो काइंड ऑफ सबकी ऑपरेटिंग सेम ही है, सब में ये लिखा ही होता है। अब मैं यहाँ पे इनको एक्सप्लेन करने से पहले आपको दिखाता हूँ कि इसके बैक में भी क्या है और फ्रंट में भी क्या है। फ्रंट में आपको जो है यहाँ पे इंस्टा शेफ का एक लोगो आपको देखने को मिल जाएगा। तीन साल की जो है मैग्नेट्रॉन पर वारंटी है, स्टेनलेस स्टील की इसकी कैविटी है और आपको जो है यहाँ पे इंस्टा शेफ ऐप आपको मिल रही है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। एक सौ पच्चीस insta cook menu items आपको देखने को मिल रहे हैं। जो लोग बिगिनर्स हैं, जिन्होंने नई नई शुरुआत की है किचन में घुसकर या फिर लाइक माइक्रोवेव पहली बार यूज़ करने वाले हैं जिनको आता नहीं है, तो उनके लिए ये बहुत यूज़फुल रहने वाला है। एक सौ पच्चीस कुकिंग आइटम्स, इंडियन रेसिपीज़ आप जो है बहुत इजीली बना सकते हैं। यहाँ पर जो है ऊपर जो है मार्क दिया हुआ है, यहाँ पर जो है इंस्टा मेन्यूज़ हैं कि किस तरीके से आपको ये बनाना है। Insta one, Insta two, Insta three, तो ये कुछ एट कैटेगरीज हैं। नौ नाइन्थ कैटेगरी जो है वो जेट डीफ्रोस्ट है। तो डीफ्रोस्ट आप इसे फास्ट डीफ्रोस्ट आप चीज़ों को कर सकते हैं इसके अंदर भी। जस्ट आपको वो उस नाइन्थ कैटेगरी पे सेलेक्ट करना है इस बटन के द्वारा। तो ऊपर जो है आपको दिखना जाएगा कि इंस्टा वन में कौन सी कुकिंग रेसिपीज़ गिवन है। मैं आपको ये चार्ट स्क्रीन पर डिस्प्ले कर दूंगा, बहुत लंबी लिस्ट है, बतानी मुश्किल हो जाएगी। वीडियो को पॉज करके उसको पढ़ लीजिएगा अगर आपको पढ़नी है तो। ये आपका स्टॉप कैंसिल फंक्शन, ये आपका जो है convection microwave के लिए दिया गया है। कन्वेक्शन प्लस माइक्रोवेव मैं ऑपरेटिंग में आपको बताऊंगा। कन्वेक्शन ये अपना जो है क्लॉक सेट के लिए है और वेट सेट के लिए है। ये हमारा ग्रिल कॉम्बिनेशन और पावर लेवल। वेट सेट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जो हम ये इंस्टा कुक कर रहे हैं, कुकिंग मेन्यूज़ बना रहे हैं, लाइक आपको जो है दाल फ्राई करनी है या आपको जो है मिक्स वेज बनानी है। मिक्स वेज इसमें किसी एक ऑप्शन में गिवन होगा जो मैं आपको चार्ट दिखाया या फिर से दिखा देता हूँ। इसमें मिक्स वेज में क्या होता है कि आपको क्वांटिटी सेट करनी पड़ती है। आपने मिक्स वेज इसमें अपना मटेरियल तैयार करके इसके अंदर रखा प्लेट के ऊपर, अंदर का सीन मैं आपको दिखाऊंगा। उसमें आपको मिक्स वेज में क्या करना होता है कि आपने रखा चीज़ों को, चीज़ों को रखने के बाद इसमें ऑटोमेटिक सेटिंग्स दी गई हैं, इसीलिए इंस्टा कुक मेन्यूज़ बोलते हैं या इंस्टा कुक सेटिंग्स बोलते हैं इस चीज़ को, कि आपको जस्ट अपना मेटल रेडी करना है, इसके अंदर रखना है, फिर उसका वेट कितना है वो आपको ज़रूर बताना है कि वो क्वांटिटी कितनी है, वेट में कितनी है, पाँच सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम, चार सौ ग्राम। तो वो वेट आपको यहाँ से इस बटन से सेलेक्ट करना होगा। वो बटन से वेट सेलेक्ट होते ही ये हमारा जो डिजिटल डिस्प्ले गिवन है यहाँ पे वो ऑटोमेटिक आपको दिखेंगी चीज़ें, मैं ऑन करके आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे आपको जो है वो वेट आ जाएगा, वेट आपको मेंशन कर देना है थ्रू बटन सेटिंग और अपना नॉब के थ्रू वो बढ़ जाएगा। फिर जैसे ही आप उसको वेट देंगे, इस मशीन को बताएंगे कि आपके प्रोडक्ट का वेट, आपके जो भी आपने अंदर रखा है चीज़ उसका जो वेट है वो उतना है। उसके बाद उसके अकॉर्डिंग इंस्टा वन है में वो चीज़ आती है और वेट जितना आता है, तो इसमें प्री सेटिंग्स की हुई हैं ऑलरेडी, वो उस सेटिंग्स के अकॉर्डिंग उसको जो है हीट का और मेकिंग का जो टाइमिंग जितना रिक्वायरमेंट रहेगा उसको ऑटोमेटिक सेट करके वहाँ पे दे देगा। तो उतने टाइम तक वो आपको रन करना है ये डिवाइस, फिर वो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा और आपकी जो रेसिपी है वो रेडी टू ईट हो जाएगी, तो आप उसका यूज़ कर पाएंगे। वो एक बहुत लंबा प्रोसेस है, कभी मैं दूसरी वीडियो में आपको बताऊंगा कि खाना कैसे बनाया जाए, क्या क्या चीज़ें, समोसा कैसे बनाया जाए, फलाना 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 कैसे बनाया जाए। आपके लिए कुछ भी, मैं शेफ़ बनने के लिए भी तैयार हूँ, वो भी मैं बनूंगा ज़रूर। अब इसको जो ओपन करना है, इसके डोर को ओपन करना है, यहाँ पे जो हमारा बटन गिवन है इसे आप दबाएंगे और ये आपका ओपन हो जाएगा। इसमें आपको जो है क्या क्या यूटेंसिल्स आपको देखने को मिल रही हैं वो हम चेक कर लेते हैं कि Godrej हमें क्या दे रहा है इस microwave ओवन के साथ। ये तो है हमारी कैविटी अंदर, बस जस्ट आपको इसको जो है प्रेस कर देना और वो लॉक हो जाएगा। ऑन कर ओपन करने के लिए इसे दबाना है आपको और ये ओपन और प्रेस कर देना है, ये लॉक। ये तो है हमारा ग्रिल रैक और ये है हमारी ग्रिल ट्रे। तो ये हमारा जो है बेकिंग के लिए भी काम में आता है और ये हमारी ग्रिलिंग के लिए काम में आने वाली है। तो ये हमें दो पीस यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। इसके साथ साथ ये तो मेन नेसेसिटी है जो आपको अपनी कैविटी में, वैसे आप जो डेमो के लिए आएंगे या जो भी आपको ये प्रोडक्ट दे के जाएगा वो आपको जो है लगा देगा, आपके आप उससे डेमो की रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वो आपको ये प्रोडक्ट लगा के ही जाएगा, आपके घर में ही ये प्रोडक्ट खुलेगा। और जो भी अमेज़न या फ्लिपकार्ट से जिससे भी आप डिलीवरी करने डिलीवरी करवाने वाले हैं वो लोग आपके घर में आएंगे और आपके घर में इस प्रोडक्ट को खोलेंगे, आप उस प्रोडक्ट को चेक कर पाएंगे कि कहीं प्रोडक्ट डिफ़ॉल्ट तो नहीं है, वो आप प्रोडक्ट को चेक कर पाएंगे और फिर ये आप उसकी फिटिंग उनके सामने कर सकते हैं या फिर डेमो के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वो आप Godrej की तरफ से आपको जो है डेमो मिल जाएगा। साइड में इसमें यहाँ पर गिवन है Godrej का customer service centre number twenty four into seven smart care support इसमें गिवन है, तो टोल फ्री नंबर यहाँ पर गिवन है, उस नंबर पर आप कॉल करके उनसे डेमो की भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। वैसे मैं अपनी तरफ से भी आपको बताने की कोशिश करूँगा कि इसको लगाना कैसे है, वो मैं खुद आपको लगा के दिखाऊंगा। ये हमारा व्हील होता है जिसमें आपको जो है रोटेट कर रहा होता है। ये हमारी जो प्लेट है ये ऐसे लगती है, ये व्हील हमारे रोटेट कर रहे होते हैं तो ये हमारी प्लेट घूम रही होती है कुछ इस तरीके से, और ये हमें कैविटी के ऊपर टेकना होता है, लगाना होता है। अंदर जो कैविटी वाला, अंदर वाला जो पार्ट होता है उसे कैविटी बोलते हैं। वो भी हमारी स्टेनलेस स्टील की बॉडी दी गई है। और इन तीनों चीज़ों के अलावा ये हमारा होल्डिंग टूल, मेन एसेसरीज तो ये तीनों हैं, holding tool, grill rack, grill plate और या कहें ग्रिल ट्रे, ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और बाकी दोनों चीज़ें जो मैंने आपको दिखाई वो तो अंदर कैविटी में लगने वाली हैं। बाकी फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में आपको जो है ब्यूटीफुल डिस्प्ले आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पे फ्लावर पैटर्न आपको देखने को मिल जाएगा। ब्लैक स्क्रीन है, ट्रांसपेरेंट स्क्रीन है, जिसमें आपको अंदर की चीज़ें बहुत आसानी से देखने को मिल रही हैं। ये है हमारा कैविटी, फर्स्ट लुक आपको देखने को मिल जाएगा। और ये जो कलरफुल कॉम्बिनेशन जो दिया गया है, डिज़ाइन कॉम्बिनेशन दिया गया है, आपकी किचन में बड़ा ही यूनिक पीस दिखने वाला है, ये बड़ा अच्छा लगने वाला है। बैक में जो है Godrej की ब्रांडिंग है, microwave ओवन है, मॉडल नंबर लिखा हुआ है, microwave oven with convection, convection microwave oven है, जिसमें आपको ट्वेंटी टू थर्टी वोल्ट और फिफ्टी हर्ट्ज़ का जो इसमें आपको करंट देना होगा, रिक्वायरमेंट है इसको। Twenty two twenty two hundred watt इसका जो है कन्वेक्शन के ऊपर वर्क करेगा। कन्वेक्शन में आप काम कर रहे हैं, इसमें जो है तीन चीज़ें होती हैं, माइक्रोवेव ऑप्शन रहता है, then grill option रहता है, then convection option रहता है। जब भी आप कन्वेक्शन वाले पार्ट को करें तो ये twelve twenty two hundred watt की इसकी पावर रहने वाली है, और ग्रिल के लिए ट्वेल्व हंड्रेड वाट और माइक्रो के हंड्रेड वाट की ये पावर रहने वाली है। तो नॉर्मल ये एट हंड्रेड वाट की इसको नॉर्मल इस पर ये वर्क करता है। प्रोडक्ट कोड आपको नीचे देखने को मिल जाएगा, सीरियल नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें पीछे जो है हमारी जो वायर की लेंथ है वो भी काफ़ी सही दी गई है। वायर हमें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा बैक साइड में, जो समवेयर अराउंड ये कुछ इतनी लंबी आपको है, I hope आपको दिख रही है लेंथ, कुछ इतनी लंबी आपको जो है लेंथ आपको देखने को मिल जाएगी। वैसे भी ज़्यादा लंबी लेंथ की रिक्वायरमेंट रहती नहीं, आपने कहीं ना कहीं स्विच के पास ही आपको इसको पुट करना ही होगा। ये Godrej की तरफ से जो convection microwave oven है उन्नीस लीटर का, ये उन लोगों के लिए बेहतरीन रहने वाला है जिन लोगों को जो है आठ हज़ार के कम और एक या कोई इनिशियल रेंज में या कम बजट है, उनको ये परचेस कर लेना चाहिए। मेरी तरफ से तो पूरा सजेशन रहेगा आप सभी को, मैं आपको सजेस्ट भी करूँगा पर्सनली भी, क्योंकि उस प्राइस रेंज में ये एक बेटर ऑप्शन है और एक बेस्ट ऑप्शन है। नाइन आपको one twenty five cooking menus आपको देखने को मिल रहे हैं, और जिनको टैग बटन आपको देखने को मिल रहे हैं, जो बिगनर्स हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छा रहने वाला है। ईजी डिस्प्ले है, ईजी टू यूज़ ये आपको रहने वाला है। कलर कॉम्बिनेशन देखा जाए और बिल्ड क्वालिटी देखी जाए तो वो भी परफेक्ट है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए ये एक बेस्ट ऑप्शन है जो मैं सजेस्ट करना चाहूँगा आप सभी को उस प्राइस रेंज में। अगर आपका बजट आठ हज़ार या आठ हज़ार के नीचे है तो मैं डेफिनेटली इसको आपको एक थम्स अप दूंगा इस।
मशीन को। थम्स अप मेरी तरफ से। कैसा लगा ये आपको पूरा का पूरा वीडियो और रिव्यू कैसा लगा? कुछ पार्ट अगर मिस हो गया हो मुझसे गलती तो क्षमा चाहता हूँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या चीज़ें थी जो आपको जाननी थी। और ऐसा कोई भी क्वेरी हो जो convection microwave oven या microwave ओवन के ऊपर जो आपको जानना है, मैं फुल डिटेल्ड व्यू वीडियो आपके लिए बना के ला दूंगा जल्द से जल्द। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ और आपकी कोई भी क्वेरी हो, किसी भी टाइप का आपका सवाल हो, मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। और चैनल को सपोर्ट करने के लिए जल्दी से इसे शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शामिल हो जाइए फैमिली में। अगर अगर अभी तक भी शामिल नहीं हुए हैं तो नीचे रेड कलर का बटन दबाइए और बेल आइकन दबा दीजिएगा और आप फैमिली में शामिल हो जाइए। वन लाख टारगेट रखा हुआ है मैंने जल्द से जल्द पहुंचने का, तो जुड़ जाइए मेरे साथ। तीनों चीज़ ज़रूर कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करने के बाद। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। टिल then हंसते रहो, हंसाते रहो, ज्ञान लेते रहो, खुश रहो। Bye bye.